जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आ रही है तो वीडियो को एक लाइक तो ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो, वो भी बेल आइकन के साथ, ताकि वीडियो आपके पास समय से पहुंचते रहें। जो भी मैं वीडियो न्यू डालूंगी आपके पास आती रहेंगी। चलिए शुरू करते हैं। बसंत पंचमी की वीडियो हम लेकर आए हैं आज, तो इसके बारे में हम बताएंगे कि क्या सरस्वती पूजा कैसे करें और बसंत पंचमी का इतिहास, महत्व और रोचक तथ्य आज इसी वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बसंत पंचमी का त्यौहार काफ़ी धूमधाम से मनाया जाता है। यह दिन माँ सरस्वती को समर्पित है और इस दिन माँ सरस्वती की पूजा अर्चना की जाती है। इस साल यह बसंत पंचमी जो है चौदह फरवरी को मनाई जाएगी। तो आइए देखते हैं कि बसंत पंचमी क्यों मनाई जाती है और इसका क्या महत्व है इत्यादि। बसंत पंचमी के दिन को श्री पंचमी और सरस्वती पूजा के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन माँ सरस्वती की पूजा अर्चना की जाती है। माँ सरस्वती को ज्ञान, संगीत, कला, विज्ञान और शिल्प कला की देवी माना जाता है। यह दिन विद्या आरंभ या अक्षर अभ्यास के लिए काफ़ी शुभ माना जाता है। इसीलिए आज के दिन माता-पिता अपने बच्चे को माता सरस्वती के आशीर्वाद के साथ विद्या आरंभ कराते हैं। यह त्यौहार हिंदू कैलेंडर में पंचमी तिथि को मनाया जाता है। ऐसा बताया जाता है कि जिस दिन पंचमी तिथि सूर्योदय और दोपहर के बीच में व्याप्त रहती है, उस दिन को सरस्वती पूजा के लिए उपयुक्त माना जाता है। इसे बसंत की शुरुआत के रूप में भी मनाया जाता है। यहीं आपको बता दें कि हिंदू पंचांग के अनुसार ये त्यौहार हर साल माघ मास शुक्ल पक्ष की पंचमी को मनाया जाता है। इस त्यौहार का किसानों के लिए काफ़ी महत्व है। बसंत पंचमी के दिन सरसों के खेत लहला उठते हैं। बसंत ऋतु के आने से पेड़ पौधों में फल फूल खिलने लगते हैं और कई जगहों पर इस दिन पतंगबाजी भी होती है। पंजाब क्षेत्र में इसे बसंत के पांचवें दिन पतंग को उड़ाकर मनाते हैं। इस दिन देवी सरस्वती की पूजा की जाती है और हिंदू धर्म में माँ सरस्वती को विद्या की देवी भी कहा जाता है। तो <clears throat> सभी पढ़ने वाले विद्यार्थी माँ सरस्वती की पूजा अर्चना करते हैं। यहाँ तक कि भगवत गीता में श्री कृष्ण भगवान ने कहा है कि बसंत मेरे रूपों में से एक है। इस दिन पीले रंग के कपड़े पहने जाते हैं और तरह-तरह के खाद्य पदार्थ को पकाया जाता है, जैसे कि बूंदी के लड्डू, पीले रंग के मीठे चावल इत्यादि। आइए जानते हैं कि बसंत पंचमी क्यों मनाई जाती है और इसका क्या महत्व है। <clears throat> बसंत शब्द का अर्थ है बसंत और पंचमी का पांचवें दिन, इसीलिए माघ महीने में जब बसंत ऋतु का आगमन होता है तो इस महीने के पांचवें दिन यानी पंचमी को बसंत पंचमी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन स्कूल और कॉलेजों में माँ सरस्वती की पूजन होता है और सभी विद्यार्थी विद्या की देवी माँ सरस्वती की पूजा करते हैं। हम सभी जानते हैं कि हमारे देश में छह ऋतुएं होती हैं, जिनके नाम बसंत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु, शरद ऋतु, हेमंत ऋतु और शिशिर ऋतु अर्थात पतझड़ है, जिनमें से वसंत ऋतु का मौसम सबसे ज़्यादा सुहावना होता है और इसीलिए बसंत ऋतु को ऋतुओं का राजा यानी ऋतुराज भी कहा जाता है, क्योंकि इस मौसम में हर जगह धरती पर हरियाली होती है। इसी मौसम में गेहूं और सरसों की खेती की जाती है और ऐसा लगता है कि गेहूं के खेतों में ने हरे रंग की साड़ी पहन ली हो और दूसरी तरफ पीले सरसों के खेत ने सोने जैसे लगते हैं, मानो हर जगह सोना बिखेर दिया हो। तो चलिए जानते हैं, आइए बसंत पंचमी के बारे में कुछ अद्भुत तथ्यों पर भी नज़र डाल लेते हैं। तो बसंत पंचमी को माँ सरस्वती का जन्म दिवस भी कहा जाता है, इसीलिए माँ सरस्वती के जन्मदिन के उपलक्ष्य में उपलक्ष्य में मन, मानते हैं। इसके पीछे एक छोटी सी कहानी है। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार जब ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना की थी तब हर तरफ शांति व्याप्त थी, कहीं कोई ध्वनि नहीं सुनाई पड़ रही थी। उस समय भगवान विष्णु की आज्ञा से ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल से जल लेकर धरती पर छिड़का, जिससे एक अद्भुत शक्ति एवं चतुर्भुज हाथों वाली नारी का अवतार हुआ, जिनके हाथों में वीणा, माला, पुस्तक इत्यादि थे। जब उन्होंने ब्रह्मा जी के कहने पर वीणा बजाई तो हर तरफ संसार में ध्वनि फैल गई। तब ब्रह्मा जी ने वीणा की देवी को सरस्वती के नाम से पुकारा, जो कि ज्ञान और संगीत की देवी कहलाती हैं। इसी कारण इस दिन को माँ सरस्वती की उत्पत्ति के रूप में मनाया जाता है। इस दिन को बच्चे के जीवन में एक नई शुरुआत के रूप में भी मनाते हैं। परंपरागत रूप से बच्चों को इस दिन पहला शब्द लिखना सिखाया जाता है, क्योंकि इस दिन को ज्ञान की देवी की पूजा के साथ एक नई शुरुआत मानी जाती है। पीले रंग का इस दिन काफ़ी महत्व होता है। बसंत का रंग होने के कारण पीले रंग को बसंती रंग भी कहा जाता है। यह रंग समृद्धि, प्रकाश, ऊर्जा और आशीर्वाद का प्रतीक है। इस कारण लोग पीले रंग के कपड़े पहनते हैं और पीले रंग में पारंपरिक व्यंजनों को बनाते हैं।
लोक कथाओं के अनुसार धन समृद्धि को लाने के लिए बसंत पंचमी पर सांप को दूध भी पिलाया जाता है। पतंग उड़ाना, जो कि भारत में एक लोकप्रिय खेल है, बसंत पंचमी के त्यौहार के साथ जुड़ा हुआ है। ख़ास तौर पर पंजाब में पतंग उड़ाने की परंपरा काफ़ी महत्व रखती है और बसंत पंचमी के दिन ही होलिका की मूर्ति के साथ लकड़ियों को इकट्ठा करके एक सार्वजनिक स्थान पर रख दिया जाता है। अगले चालीस दिनों के बाद होली से एक दिन पहले श्रद्धालु होली का दहन करते हैं, जिसमें छोटी-छोटी टहनियाँ और अन्य ज्वलनशील ज्वलनशील सामग्री भी डालते हैं। हमारे भारत में कोई भी त्यौहार मीठे के बिना अधूरा होता है। तो आइए देखते हैं अलग-अलग जगहों पर क्या-क्या मीठे पकवान बनाए जाते हैं इस दिन माँ सरस्वती के लिए। तो चलिए जानते हैं बंगाल में क्या बनाया जाता है। बंगाल में माँ सरस्वती को बूंदी के लड्डू और मीठे चावल अर्पित किए जाते हैं। वहीं बिहार में मालपुआ, खीर और बूंदी माँ सरस्वती को अर्पित करते हैं। इधर उत्तर प्रदेश में हमारे यहाँ भगवान कृष्ण को केसरिया चावल अर्पित करते हैं। वहीं पंजाब में यहाँ मीठे चावल, मक्के की रोटी, सरसों का साग खाया जाता है बसंत पंचमी पर। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ एक और ऐसी ही वीडियो के साथ। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।